आतर्येन ना सूजाली तो काय हो जाता है तो इंडोस्कोपी के लिए ऑधी करता है की आतर्येन ना सूजाए प्रकार आज ये वीडियो में जराण गया नमस्कार, मी डॉक्टर सुशान नागरिकर आयरोध तदने के ले 12 वर्चे जाले आयरोधेचे प्रैक्टिस मुंबई येते करते हैं मी तरह नो सूज यहना मंचे नक्की का है तो मॉडर्न साइंस मदे सूज यहना जो प्रकार असतो ना तहला इंफ्लेमेशन मंटाथ जावेला एकाद्या शर्दियराचे भागाचे ठीकानी जास्त प्रमणा मदे सेल अक्यूमिलेट होता डिफेंसिव सिस्टीम जी अपले शर्दियाचे असती ती जमा होते आणि त्या भागाला हील करेला शुरुवात करते तहा आश़ुवाता त्याक हील जावेला पोर्टा मदे होतो अन्हों समुष्ता मदे होतो त्यार वेला त्या वेला नावाने उडख़तास्तो उधार सांगाज झाल होता अनेक जावेला एंडोस्कोपी करता त्यावयला त्याशा मदे गेस्ट्राइटिस नावात आजार इंफिमेशन मजे स्टम कला मंजे पोड़ा पोड़ा आतरनल सूझ एते त्याला गास ट्रेक्राटीस मन्था कॉङ जा ब्लाइला ही तो यहीं पूलीपरीयर मेनात मेत रिकिया देवार्वां प्रकार अमीले जारुत में पहल्या जाते हैं दियासरी जातेॉख वेल प्रवार्वां, पाले में यहाते हैं विवसित पद्धती मदे घुषळे परेंत जठ्रा मदे टिकून ठेवने साथी एंट्रल या भागा चाठी कानी एक दर्वा जास्तो तो बंद कुरून ठेवने हे तचा काम अस्ता मा अशावेला त्या भागा मदे बर्याच वेला हे अन्न सरिकुलेट होतास्तो फिरत अस्त गुषळत अस्तो त्या मुझे तीथे सूज यनाची शक्यता ही जासतास्ते त्यास बरोबर दुसरा प्रकाची सूज ही पन अस्ते कि इकडे मजे जठ्रा मदे एसीड खूब जास्तो प्रमणा मदे जावेला हा एंट्रम चा दर्वाजा ओपन होतो आणि मा तिथून न्यूट्रल होन जातात्या त्या वेला समझा हैस एसीड जासता सेल तर पुडे जावन ते आत्रेडिएपन शुद्ध इजापोच होतो आणि मत्तिक डे जी सूज यते त्याला डियोडिनाइटिस मंटात्या त्या दोनी ही प्रकार वेवगडे आहे दोनी ही ठीकाणी आत रहन्ना सूज यते आणि त्यासा त्राज हा एसी लेटरीचा स्वरूपा मदे आपरेड़ा दिशा तस्तो आता हीज सूज आली तर लक्षण कशी दिश्तिलो आपन जवन घेतला कि जवनाचा नंतर पोट दुखी होना जवनाचा नंतर पोट असो पुडे फूगण कि वा गच्च वाटना टाइट वाटना जवना नंतर दोन तासा नंतर पोट गच्च होना दुखण कि या मदे आणि खिनेक विरोधावास असले सरके सुध्धा लक्षन असता कि जावेला एकादे व्यक्त जेवत नहीं त्यावेला पोटा मादे पित्त जास्त प्रमाण मदे जमा होता आणि त्या पित्ता मुळे अत्रड़नना त्रास होता स्तू मा न जेवता सुधाब त्रास होना अनि मा जेवन के लखी जरा बरवाटना का बरवाटना करन जावेला आसिड सिक्रेशन तूप जास्त प्रमाण मदे वाड़ता आणि ते आत्म मदे जट्राला त्रास त्याल लागता त्यार जेवन त्यावन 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 लगत कि दो नसाना नंतर पोट फोकत हे जे लकषन असत न ये शक्ति तो डियों। दीम मत्य असत मघंजे लहान आतराटन मत्य स्त अन्य ट्या ठीकाने आप्नेला ठ्रास दिशाईला लाखतो अशाप्रकारे लाए अ शूझ से लेटें त्रहारी सिशाज्य प्रकारां। सुझ्ध गर पुड़े जशा जशा आपने जातों समोठा अधरे तर्फ मोठा आटरे नहीं सुझ्ध सुझ्ध बहगा जाएं तर्फ ट्याला कोलोन सकोपी करा वे लगते त्या व्याज संड सचा माल गए तू आत्मदे कैमेरा नें तिथे बहगा लवा लवत कि किते कैई त्या टिकानी सुधा त्याला अलेली शूज़ते आणी ही जी आत्राइची सूज़ते मजे मोठे आत्राइची सूज़ते त्यासा डायरेक परिणाम अपने पोर्ट साफ होना कि वह न होना या वर्ति होतास तो कही वह ला या कोलाइची समुखे पोर्ट विव सी साफ होत नहीं कही वह वारंबर जुलाब होतास त्या टिकानी यह मोठे आत्राइची टिकानी सूज असते तिधी इजा जाली लेसे त्यामरेलते हाइपर अक्तिव होतास कि मां कधी डाइरेक्क कंस्ट्रिक करूंठ होताथ आणि त्यास बरबर कही वेला समझा त्यां ठीकानी जख्मा जाल्या त्यास रूपा अंतर अलसरेटी कोलाइटीस कि मां क्रॉंस डिसीस कि मां इंटेस्टाइनल टुबर्गिलासिस मां जे टीबी आत्या डेंसा टीबी असा मंटले जाता असे विग्रोण प्रकाश भीकार य अनेक विग्रोण प्रकाश लक्ष न या सुजय मदे सुध्धा दिस्ता आता तुम्हें बढ़ाद कि डॉक्टर तुम्हें सब्सक्राइब रवर रहा सर्वत्राश या उपाय के मितलानो सब्सक्राश पाहिले लक्ष थे आत्यानचे सुजय स्ते ना ही सहजा सहजी आलिली नस्ते जावेला अपन काहि तरी अपत्य सेवन गर्थो आंग वारंबर सेवन कर्थो दो त्या वैला यी आतरेंजी शोजेते और यी कमी करेंची धाली चिजहली कमी सुध्धा सवाजाशाजी होत नास्ते यह दर्गात्य भी न शुद्धा तुम्हाला हम्हे आहरा मदे तुम्ही ऐसाओ अशेर्त काहें करूकर है रिश्शता खेल्ग्टार आला जोस्तां हुध सब्सक्राइब काम करना कि हाँ हाथ मुझे जिती सू जाले ले आहे तीमी हलोणार ने तीमी एकाज आगया उरती स्ट्विन तसी तशीती मसर्स आणखिन एक्टी होईल अनि त्याला इजा आणखिन होजेल तसस अत्रणत सुधा तमी विचार करा कि जावेला अपला पोटा मदे सू जाले लेस्ते मुझे आत्रणत सू जाले लेस्ते त्यावेला त्यानना आराम देन सग्राइद पहिल कामस्टल पाईशे जावेला अपने त्याना आराम देना त्यावेला ती लगुकरत लगुकर ही क्या है का नहीं शक्या सब्सक्राइब तो कि तुम्हें एकदम हल्क जवन गया अता हल्के पधार तक कुटले याच्छा मदेश खुब तफावता है काई जड़ना वाट इडली कुप हल्किया है डोसा खुब हल्का है तो मितला इडली डोसा है फर्मेंटेट फूड है थे हल कि नस्ताथ हल्के पधार तन मदे मी कही गोश्टी तुम्हारा साव तो ते पधार तो दिवस भर त्यांचच आहारा मदे समावेश करा तुम्हा पोटाची जी सूज आहे ती बरीज कमी होएला तुम्हाला मदद होणा रहे सगयत पहला मंजे मुगा चा डाही चा सूप द नहींताई का बाजरी नाही बारली जाला जव सुदा मंदला जात तुम्हा नॉर्मल डाल भात गरम-गरम तरी तुम्हा पोटा चाला आराम होना रहे और तुम्हा आजर बर वाईला मदद होना रहे आण किने कि या ठीकाने में वनस्पती सांगोई ची तो ती मन्जे जा वेला पित्ता मुणे ही सूज वाडते ना त्या वेला या सूजे वर्ती पित्त कमी करना सरकी आउशदा अप्रेला इहाई विडागता तो या ठीकाने में एक सुपपा उपाय सांगतो जेश्टमद जे वेविध्यों तुम्हे शक्ता चोख्वा पित्त कमी होना रहा है पित्त गमी जाल्य करना सुपधभ कमी होना रहा है तर मित्रन्डु हाव वीडियो कसा वाटला माला कर्मेंट बक्स में नक्की करवा आणि पूरुचा विडियो यह परिंद स्वस्त रहा मस्त रहा